नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्याम जगन्नाथाय ते नमः। प्रियारे शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आप सभी का पुनः स्वागत है। मैं चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य, वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से आप सबके लिए उच्चतर माध्यमिक कक्षा के पाठ्यक्रम वेदाध्ययनम के अंतर्गत पुस्तक क्रमांक दो, जिसका उन्नीसवां पाठ देवी सूक्तम है, उसके अध्ययन के लिए उपस्थित हूँ। हम इसमें देवी सूक्तम के भाग एक का अध्ययन करेंगे। यह देवी सूक्त ऋग्वेद से है। इस देवी सूक्त में कुल आठ मंत्र हैं। प्रथम इस देवी सूक्त के विषय में सामान्य चर्चा करते हैं। भारतीय जीवने संस्कृत साहित्ये च वेदानां स्थानं मूर्ध्नि वर्तते। जैसा कि आप जानते हैं कि वेद भारतीय संस्कृति के प्राणाधार हैं। क्या कर्तव्य कर्तव्य निर्णय, धर्म अधर्म निर्णय में वेद ही परम प्रमाण के रूप में भारतीय मनीषियों के द्वारा स्वीकृत किए जाते हैं। स्मृत्यादयस्तु वेद मूलकतया प्रामाण्यम भजन्ते। धर्मशास्त्र इत्यादि के जो ग्रंथ हैं, मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति, पाराशर स्मृति इत्यादि स्मृति ग्रंथ वेद मूलक होने के कारण ही प्रामाण्यता को प्राप्त करते हैं। अतएव श्रुतिस्मृत्योः विरोधे सति श्रुतिरेव गरीयसी। यदि कदाचित श्रुति और स्मृति ग्रंथों में विरोध हो तो श्रुतिरेव गरीयसी, श्रुति ग्रंथ में कही गई बातें ही स्वीकृत सहर्ष रूप से किए जाते हैं। श्रुति ही महत्ता को प्राप्त करती है। न केवलं धर्ममूलकतयैव वेदाः समादृताः, अपितु विश्वस्मिन् सर्वप्राचीनग्रंथतया अत्युच्चतत्व प्रतिपादिकतया च आदरविशेषं लभते। वेद केवल धर्ममूलक होने से ही समादृत नहीं है, अपितु संपूर्ण विश्व में सर्वप्राचीन ग्रंथ साहित्य में भी वेदों का नाम आता है और अत्यंत उच्चतम तत्वों के प्रतिपादक वेद हैं। अतएव वेद विशेष आदर को प्राप्त करते हैं भारतीय मनीषियों में। न केवल भारतीय मनीषियों में, अपितु पाश्चात्य विद्वानों ने भी वेदों की भूरी प्रशंसा अपने साहित्यों में किया है। ते ही वेदाः चत्वारः, वे चार वेद हैं, आप जानते हैं, ऋक, यजुः, साम और अथर्व के नाम से।
अस्मिन् पाठे देवी सूक्तं श्रद्धा सूक्तं चेति सूक्तद्वयम् अंतर्भवति। इस पाठ में ऋग्वेद से संबंधित देवी सूक्त और श्रद्धा सूक्त दो पाठों का हम अध्ययन करेंगे। उसके प्रारंभ में पूर्व भाग के रूप में हम देवी सूक्त का अध्ययन करेंगे। यह देवी सूक्त ऋग्वेद के दसम मंडल के 125वां सूक्त कहा जाता है, जो कि वाक सूक्त के नाम से है। इस सूक्त की ऋषि वागाम्भृणी ऋषि हैं और त्रिष्टुप छंदोक्त मंत्र इस सूक्त में कहे गए हैं। इसके देवता स्वयं आत्मा कहे गए हैं। एवंच पाठेस्मिन् देवी सूक्तस्य व्याख्यानं वर्तते। इस प्रकार इस संपूर्ण पाठ में देवी सूक्त की व्याख्या की जाएगी। इस सूक्त के पाठ के अध्ययन से, इस पाठ के अध्ययन से आप सूक्त में स्थित मंत्रों का मूल संहिता पाठ जान पाएंगे और सूक्त में जो मंत्र हैं उनके मूल संहिता पाठ के अतिरिक्त उनका पदपाठ कैसा होता है वह भी आप जान सकेंगे और सूक्तस्थ मंत्रों का अन्वय आप कर सकने में समर्थ होंगे। सूक्त के मंत्रों की व्याख्या भी आप कर सकने में समर्थ होंगे और सूक्त में जो मंत्र कहे गए हैं उनके सरलार्थ का बोध आपको होगा और सूक्त के तात्पर्य को और सूक्त के तत्व को आप अच्छे से समझ पाएंगे। सूक्त के अर्थ को जान करके सूक्त की महिमा का ज्ञान आपको स्वतः स्वाभाविक रूप से होगा। इसका प्रथम मंत्र इस प्रकार है। ओम अहं रुद्रेभिर्वसुभिश्चराम्यहमादित्यैरुत विश्वदेवैः अहं मित्रावरुणो भा बिभर्म्यहमिन्द्राग्नी अहमश्विनो भा। यह प्रथम मंत्र है, मूल पाठ इसका हुआ। अब इसका पदपाठ देखते हैं। अहम रुद्रेभिः वसुभिः चरामि अहम आदित्यैः उत विश्वदेवैः अहम मित्रावरुणा उभा बिभर्मि अहम इंद्राग्नि इति अहम अश्विना उभा। इस प्रकार इस मंत्र का पदपाठ किया जाता है। इस मंत्र का सरलार्थ हम विचार करते हैं। मंत्र में कहा गया, अहम भगवती स्वयं कहती हैं कि मैं वागाम्भृणी रुद्रगणैः सह रुद्रात्मिका भूत्वा विचरामि। मैं स्वयं रुद्रगणों के साथ रुद्र की स्वरूपा होते हुए ही विचरण करती हूँ। स्वयं रुद्रात्मिका बन करके रुद्रगणों के साथ भ्रमण करती हूँ। अहम वसुगणैः आदित्यगणैः विश्वदेवगणैः सह तत्तदात्मिका भूत्वा विचरामि। मैं ही वसुओं के साथ, द्वादशादित्यों के साथ और विश्व देवगणों के साथ भी उन उन रूपों में होकर के विचरण करती हूँ। अहम मित्रावरुणयोः उभयोः धारकः। मैं ही भगवती कहती ही, कहती हैं, मैं ही मित्र वरुण दोनों की धारक हूँ और अहमेव इंद्राग्न्योः उभावश्विनी कुमारौ च धारयामि। भगवती कहती हैं, मैं ही इंद्र और अग्नि को धारण करती हूँ और मैं ही दोनों अश्विनी कुमारों को भी धारण करती हूँ। इस मंत्र में इस प्रकार भगवती की सर्वव्यापकता का प्रदर्शन किया गया है। अग्रिम मंत्र इस प्रकार है। ओम अहं सोममाहनसं बिभर्म्यहं त्वष्टारमुत पूषणं भगम्। अहं दधामि द्रविणं हविष्मते सुप्राव्ये यजमानाय सुन्वते। मैं पुनर्एक बार इस मंत्र का पाठ करता हूँ। अहं सोममाहनसं बिभर्म्यहं त्वष्टारमुत पूषणं भगम्। अहं दधामि द्रविणं हविष्मते सुप्राव्ये यजमानाय सुन्वते। यह मूल मंत्र का पाठ हुआ। अब पदपाठ ऐसा है। अहम सोमम अहम अनसम बिभर्मि। अहम त्वष्टारम उत पूषणम भगम अहम दधामि द्रविणम हविष्मते सुप्राव्ये यजमानाय सुन्वते। ऐसा पदपाठ है। इस मंत्र का सरलार्थ इस प्रकार है। भगवती स्वयं कहती हैं, अहम ताड़नकारिकाम सोमम त्वष्टारम पूषाम भगंच बिभर्मि। मैं स्वयं सोम में और त्वष्टा में, पूषा में और भग इत्यादि सभी देवों में विचरण करती हूँ। इन सभी को मैं स्वयं धारण करती हूँ। अहम हविः युक्ता उत्तम हविषः प्रापयिता सोमाभिषवकारिणां यजमानानां कृते धनं धारयामि। मैं स्वयं हविर्युक्त हूँ और देवताओं को जो उत्तम हवि प्रदान करते हैं, ऐसे यजमानों के लिए उनको उत्तम हवि प्रदान मैं ही करती हूँ। और सोम के अभिषव करने वाले जो यजमान हैं, सोम का रस निकालने वाले जो यजमान हैं, उन यजमानों के लिए धन मैं धारण करती हूँ अथवा धन संपादन करती हूँ। ऐसा इस मंत्र में कहा गया है। अग्रिम मंत्र है, अहम राष्ट्री संगमनी वसूनां चिकितुषि प्रथमा यज्ञियानां तां मा देवाव्यदधुः पुरुत्रा भूरिस्थात्रां भूर्यावेशयन्ती।
इस मंत्र में इस प्रकार संहिता पाठ किया जाता है इस मंत्र का, और इसका पदपाठ अब अहम राष्ट्री संगमनी वसूनाम चिकितुषि प्रथमा यज्ञियानाम ताम मा देवाः वि अदधुः पुरुत्रा भूरिस्थात्राम भूरि आवेशयन्तीम। इस मंत्र में कहा गया, भगवती स्वयं कहती हैं, अहम राष्ट्री, मैं ही संपूर्ण राष्ट्रों में व्याप्त हूँ, संपूर्ण राष्ट्र मेरा ही स्वरूप है। और धनस्य संग्राहिका, विभिन्न धनों की सम्यक रूप से ग्रहण कराने वाली मैं ही हूँ। चैतन्यवती, मैं स्वयं चेतना से युक्त हूँ, चैतन्य युक्ता हूँ। और यज्ञार्ह गणेशु मुख्या, जितने भी यज्ञ संबंधित देवतागण हैं, मैं उन सब में मुख्य हूँ। तादृशी गुणविशिष्टा बहुरूपेण बहुवस्तुषु अवस्थिता, मैं ऐसे विभिन्न गुणों से युक्त और अनेक रूपों में, अनेक तत्वों में विद्यमान रहने वाली हूँ। माम देवाः बहुस्थाने स्थापयन्ति, देवता मुझे अनेक अनेक स्थानों में विभिन्न रूपों में स्थापित करते हैं, मेरी उपासना करते हैं। अग्रिम मंत्र है, मया सो अन्नमत्ति यो विपश्यति यः प्राणीति यैं शृणोत्युक्तम् अमन्तवो मान्त उपक्षियन्ति श्रुतिश्रु श्रुतश्रद्धिवन्ते वदामि। यह मूल मंत्र है, इसका पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। मया सह अन्नम अत्ति यः विपश्यति यः प्राणिति यः ईं शृणोति उक्तम अमन्तवः मां ते उपक्षियन्ति श्रुधि श्रुत श्रद्धिवं ते वदामि। यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र का सरलार्थ इस प्रकार है। यह अन्नं खादति पश्यति प्राणान धारयति उक्त विषयान शृणोति स मया एव एतत् सर्वं कार्यं करोति। जो जीवात्मा अन्नादि भोजन करता है और जो संसार को देखता है, प्राण धारण करता है और विभिन्न विषयों को सुनता है, वह सभी मेरे कारण ही उसके श्रवणेन्द्रिय, प्राणेन्द्रिय, चक्षुरेंद्रिय कार्य करते हैं। वह जीवात्मा, वह प्राणी सब मेरे कृपा से ही संचाल्यमान होता है। जीवात्माओं के सभी कार्य मेरे द्वारा ही किए जाते हैं। मम महिमानं ये जानन्ति ते विनश्यन, ये न जानन्ति ते विनश्यन्ति। जो मेरी महिमा को नहीं जानते हैं, वे विनष्ट होते हैं। हे विश्रुत, शृणोतु श्रद्धायाः विषयम अहम युष्माकं समीपे वदामि। हे विशिष्ट श्रवणेन्द्रिययुक्त यजमानगण, हे मनुष्यों, आप सुने, श्रद्धा विषय को मैं आपके समीप बतलाती हूँ। श्रद्धावान कर्मों की चर्चा मैं आपके सामने करती हूँ। ऐसा इस मंत्र में कहा गया है। इस भाग में इतना ही। धन्यवाद।